उत्तर पर्देश में सरकारदवारा बालू कारोबार्यों पर सक्ति से निच्रानी रखने की कड़े निर्देश हैं जिसका पालन करते हुए खने स्वेभाग पुलस्वेभाग तहसिल प्रशाशन इस कड़ाके की सरदी में भी बार-बार जांच करने खदानों पर पहुंचते हैं। बेतवा नदी में एमनीजी भूमी पर भी सरकारदारा बालू के पट्टे दिये गए हैं जिसकी जाच करने के लिए शुकरवार रात्री प्रशाशनी कमला पूंचा जिसे देखकर वहाँ पर बैठे कुछ मलाहा डर के मारे नदी में कूद गए जिन में से एक ब fines जाथा कि मलाहा नदी में तेरकर कहीं भाग गया और डर के मारे सामनी नहीं आ रहा है क्योंकि अगर मलाहा नदी में होता तो अभी मिलने पर पर नहीं मिलना संभव है क्या नाम है आप कहा कि निवाशी है अभी कहा खड़े हैं हम लोग किस जगह का नाम क्या है यह रच है अच्छा यहां कोई घटना हुई है बता रहे हैं कोई नदी में कुण गया है कौन थे आपके वो क्या नाम था कितनी उम्र रही होगी इस तैन ना जानते थे वो किस बज़े से नदी में कुन गए कितने वज़े की घटना है राततरी की दिन की अ कब जानते थे 5500 यह बदे अब ही क्या हुआ है कुछ सुराग नी ने की बदाए कर रहा है तया ना जानते थे और नहीं जानते थे ची करना तो जानते ने हैं कितने बज़े की घटना है दिन में रात्री में इस समय हम खड़े हुए जिला जहांसी के तैसिल गरोठान तरकत एरच में सरकार के कड़े निर्देश हैं कि नदियों के किनारे और अनलेगे पर सगन चेकिंग अभियान चला जाए गाए इसी क्रम में यहां पर बता जा रहा है कि दो दिन पहले HDM गरोठा और साथ में पुलिस प्रसासन ने च्छापा मारा जिस से दहसत में आकर कुछ मलाय नदी में कूंद गए और उनमें से दो लोग तो निकल आए थे एक का अभी तक कुछ सुराग नहीं लग रहा है फिलाल पुलिस प्रसासन और नाब एक जाल डाल कर उसकी खुजबिन कर रहे हैं अभी तक कोई सुराग नहीं लगा है कि मलाय कहां है कहां नहीं है फिलाल एक प्रस्ण है किस तरीके से ऐसे दहसत में आकर वो कूंद गया क्यों कूंद गया एक बड़ा सवाल है